दोस्तों 2023 में वोटर आईडी कार्ड का लुक पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। एक नया लुक का वोटर आईडी कार्ड अब आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो आप लोग अभी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होगे। सो, अगर आपके पास पुराना वाला वोटर आईडी कार्ड है या फिर ये वाला वोटर आईडी कार्ड है या फिर ये वाला, तो आप जो है नया वाला वोटर आईडी कार्ड किस प्रकार से मंगवाएंगे आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं। सो आप लोगों को इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। सो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले गाइस वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद आप लोगों को इसको सिंपली ओपन करना है। ओपन करते ही नीचे आप लोगों को I agree का बटन देखने को मिलेगा, उसके जस्ट बगल में नेक्स्ट का बटन देखने को मिलेगा। इसके ऊपर आप लोगों को सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से आप लोगों को लैंग्वेज चूज करना है। इसके बाद आप लोगों को गेट स्टार्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। सबसे पहले ऑप्शन को आप लोगों को क्लिक करना है। इसके बाद आप लोग यहाँ पे देख पा रहोगे करेक्शन ऑफ एंट्रीज फॉर्म 8, इस पे आप लोगों को सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद एक लॉगिन पेज ओपन होगा जिसमें आप अगर इस एप्लीकेशन में फर्स्ट टाइम आए हो तो आप लोगों को अकाउंट बनाना होगा। इसके लिए आप लोगों को न्यू यूजर का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, इसके ऊपर आप लोगों को सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप लोगों को अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। इसके बाद आप लोगों को सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे एक पासवर्ड बनाना होगा। इसके बाद आप लोगों का जो अकाउंट है वो क्रिएट हो जाएगा। इसके बाद आप लोगों को फिर से बैक आना है, अपना मोबाइल नंबर डालना है। इसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद जो भी मोबाइल नंबर आप यहाँ पे इंटर करेंगे उस पर एक ओटीपी आएगा जिसे आप लोगों को नीचे ओटीपी वाले सेक्शन में इंटर करना होगा। देन पासवर्ड डालना है। इसके बाद लॉगिन के सेक्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। इसके बाद आप लॉगिन हो जाएंगे। देन आप लोगों को फिर से फर्स्ट वाला ऑप्शन पे जाना है। इसके बाद आप लोगों को फिर से फॉर्म नंबर 8 पे क्लिक करना है। आप देखेंगे कि आप जो है इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो चुके हैं। इसके बाद लेट्स स्टार्ट के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। देन यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले ऑप्शन पे क्लिक रहने देना है। इसके बाद नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को अपना इपिक नंबर मतलब कि वोटर आईडी कार्ड नंबर यहाँ पे इंटर करना होगा। देन फेस डिटेल का ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप फेस डिटेल का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे नीचे आप लोगों को देखने को मिलेगा कि आपका जो डिटेल है वो फाउंड कर लिया गया है। इसके बाद नीचे आप लोगों को प्रोसीड के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद गाइस नेक्स्ट पेज में आप लोगों के वोटर आईडी कार्ड का डिटेल आप लोगों को देखने को मिलेगा। सिंपली आप लोगों को नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद गाइस नेक्स्ट पेज ओपन होगा जिसमें आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आधार डिटेल के सेक्शन में आधार नंबर देना है। इसके बाद मोबाइल नंबर नीचे यहाँ पे इंटर करना होगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे ईमेल के सेक्शन में ईमेल आईडी आप लोगों को यहाँ पे इंटर करना होगा। रिलेटिव का मोबाइल नंबर, रिलेटिव का ईमेल आप लोग छोड़ सकते हो, डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप डालना चाहते हो डाल सकते हो। नीचे यहाँ पे नेक्स्ट का बटन देखने को मिल रहा होगा, इसके ऊपर सिंपली क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में आप लोगों को चार ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। सो आप लोगों को तीसरा वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, issue of replacement of EPIC without correction. इसके बाद सिंपली आप लोगों को नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। आप लोगों को यहाँ पे तीन ऑप्शंस देखने को मिलेंगे जिसमें आप लोगों को बीच वाला ऑप्शन चूज करना है, destroyed due to reason beyond control like flood, fire and other natural disaster. बीच वाला ऑप्शन पे आप लोगों को सिंपली क्लिक कर देना है। देन आप लोगों को यहाँ पे एक चेकबॉक्स देखने को मिल रहा होगा, इसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना। इसके बाद डिक्लेरेशन पेज ओपन होगा जिसमें आप लोगों को यहाँ पे अपना प्लेस डालना है, नेम आप लोगों को शो हो रहा होगा।
यहाँ पे प्लेस डालना है, इसके बाद डन के बटन पे क्लिक करना है। आप लोगों के सामने फॉर्म नंबर एट का प्रीव्यू आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। जो भी डिटेल अभी तक आप लोगों ने भरा यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। सो, अगर आपको डिटेल लगता है कि गलत है तो आप इसे करेक्शन कर सकते हैं। अदरवाइज जो भी आपने भरा है वो सारी चीज़ें अगर करेक्ट है तो आपको सिंपली नीचे दिख रहा है कंफर्म के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपका ये जो फॉर्म है ये सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। आपका जो रिक्वेस्ट है न्यू वोटर आईडी कार्ड के लिए वो चला गया है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो thank you your application has been submitted on date, यहाँ पे डेट देखने को मिल रहा होगा। साथ ही एक रेफरेंस आईडी आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा जिसके थ्रू आप इस एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हैं। इसको नोट डाउन कर लेना है या फिर आप मोबाइल से अप्लाई कर रहे हो तो आप इसको स्क्रीनशॉट भी कर सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को इस रेफरेंस आईडी को कॉपी कर लेना है। इसके बाद ओके के बटन पे क्लिक करना है। एप्लीकेशन को ट्रैक करने के लिए आप लोगों को यहाँ पे डैशबोर्ड में नीचे लेफ्ट कॉर्नर में एक्सप्लोर का बटन देखने को मिल रहा होगा, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। देन स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। देन यहाँ पे अपना रेफरेंस आईडी इंटर करना है। देन अपना स्टेट सिलेक्ट करना है। इसके बाद ट्रैक स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ट्रैक स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जो सबमिटेड का ऑप्शन है इस पे ग्रीन टिक लगा हुआ है क्योंकि अभी अभी हमने इसको सबमिट किया है। इसके बाद बी एल ओ अपॉइंटेड होगा, फील्ड वेरीफाइड होगा। इसके बाद ये एक्सेप्ट या फिर रिजेक्ट होगा। एक्सेप्ट हो जाने के बाद सात दिन के अंदर आप लोगों के घर के पते पर पोस्टमैन के द्वारा डिलीवर कर दिया जाता है। कुछ इस प्रकार का कार्ड आप लोगों को देखने को मिलेगा। सो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि इस प्रकार से आप लोगों को इस प्रकार का कार्ड जो है मंगवाना है। सो आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। इस प्रकार का इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करना है।